हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अखिल और आज की इस वीडियो में हम trigonometry से पार्ट फाइव करेंगे। इसमें हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन से स्टार्ट करेंगे क्योंकि ट्वेंटी नाइन से पहले जितने भी क्वेश्चन हैं वो हमने पिछली वाली वीडियोस में कवर कर लिया है। तो स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। देखो इसमें पहला क्वेश्चन क्या दिया है, यदि five tan A is equal to four के बराबर है तो इसकी वैल्यू मुझे निकालनी है। तो मैं कैसे निकालूंगा, सबसे पहले तो यहाँ पर टेन ए की वैल्यू निकालो, बराबर हो जाएगा चार और ये पाँच है बटे में आ जाएगा, तो ये मैं लिख सकता हूँ चार बटे पाँच। अब देखो यहाँ पे साइन है और यहाँ पे कॉस है, और मुझे पता है कि जो टेन की वैल्यू होती है वो साइन अपॉन कॉस के फॉर्म में होती है। तो अगर मैं यहाँ से कॉस कॉमन ले लूँ तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ फाइव साइन ए अपॉन में कॉस ए और माइनस थ्री, फिर मैंने क्योंकि कॉस कॉमन ले लिया तो यहाँ पे हो जाएगा कॉस ए। अब देखो अगर मैं इसको अंदर भी गुणा करता हूँ तो इसमें कोई फ़र्क नहीं होना चाहिए, तो अंदर गुणा करूँगा तो इससे ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे होगा फाइव साइन ए जो कि फाइव साइन ए है, माइनस माइनस, और यहाँ पे इसका गुणा यहाँ भी होगा तो थ्री कॉस ए, तो थ्री कॉस ए। देखो कोई भी फ़र्क नहीं पड़ रहा है। इसी प्रकार से देखो बटे में भी होगा तो यहाँ पे होगा फाइव साइन ए अपॉन में हो जाएगा कॉस ए और प्लस टू, फिर कॉस ए मैंने यहाँ से भी कॉमन ले लिया तो कॉस ए से cos A cancel, sine A upon cos A, तो ये तो होता है टेन और यहाँ पे भी होगा टेन, जिसकी वैल्यू मुझे दी है चार बटे पाँच के बराबर है। तो यहाँ पे हो जाएगा पाँच गुणा चार बटे पाँच माइनस में थ्री और बड़ा वाला बटा, फिर यहाँ पे होगा पाँच गुणा चार बटे पाँच और प्लस में टू, तो इससे ये कैंसिल, इससे ये कैंसिल, तो चार में से तीन माइनस करेंगे, यहाँ पे होगा एक और बटे में चार प्लस दो, तो ये हो जाएगा छः, यानी एक बटे छः हमारा आंसर हो जाएगा। इसका मतलब डी वाला हमारा आंसर होगा। ठीक, तो इस प्रकार से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, यदि टेन ए बराबर तीन बटे चार हो तो साइन ए और कॉस ए की वैल्यू मुझे निकालनी है। तो मैं कैसे निकालूंगा, सबसे पहले एक ट्रायंगल में बनाऊंगा, समकोण त्रिभुज मैंने बना दिया। अब देखो टेन ए क्या होता है, टेन होता है लंब बटा आधार, तो लंब तो अगर मैं यहाँ पर ए मानता हूँ तो लंब यानी ये वाला हो जाएगा और आधार ये वाला हो जाएगा, तो तीन चार और पाँच ये मैंने ट्रिपलेट बना दिया। अब देखो मुझे साइन की वैल्यू चाहिए, तो साइन होता है लंब बटा कर्ण, तो ये हो जाएगा चार बटे पाँच इंटू कॉस होता है आधार बटा कर्ण, तो ये हो जाएगा तीन बटा पाँच। अब इसको सॉल्व करेंगे तो तीन चक्कू बारह बटे में पाँच पंचे पच्चीस, यानी कौन सा हमारा आंसर हो जाएगा, सी वाला हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, यदि कॉट ए बराबर तीन बटा चार हो तो मुझे इसकी वैल्यू निकालनी है। तो मैं कैसे निकालूंगा, देखो मुझे पता है कि जो कॉट ए की वैल्यू होती है वो कॉस अपॉन साइन होती है। तो अगर मैं यहाँ से साइन कॉमन लेता हूँ तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ साइन ए, फिर यहाँ पे वन बचेगा तो one minus cos A upon sine A, ये हो जाएगा। और बटे में भी अगर मैं साइन कॉमन लेता हूँ तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, one plus cos A upon में साइन ए।
तो ये क्या हो जाएगा, ये हो गया कॉट, जिसकी वैल्यू मुझे दी है तीन बटे चार के बराबर है, तो यहाँ पे भी तीन बटे चार होगा, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ, देखो पहले इससे ये कैंसिल करो तो यहाँ पे होगा one minus three by four और बटे में हो जाएगा one plus three by four, ठीक है। तो इसका गुणा यहाँ कर दो यानी चार माइनस तीन, तो ये होगा एक बटे चार और बड़े बड़े वाला बटा और चार एकम चार और तीन सात, सात बटे चार, तो इसका गुणा यहाँ और इसका गुणा यहाँ, ये यानी ये हो जाएगा एक बटे चार गुणा चार बटे सात, तो इससे ये कैंसिल यानी वन अपॉन सेवन हमारा आंसर आ जाएगा। इसका मतलब डी वाला हमारा आंसर होगा, ठीक। तो देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, यदि टेन ए बराबर वन अपॉन रूट सेवन हो तो इसकी वैल्यू मुझे निकालनी है। तो देखो अगर मैं इस प्रकार से कोई समकोण त्रिभुज बनाता हूँ और यहाँ पे ए है, ये नाइन्टी है, टेन क्या होता है, लंब बटा आधार, तो लंब यानी ये और आधार यानी ये, तो ये हो जाएगा वन और ये हो जाएगा रूट सेवन। अब देखो मुझे कर्ण निकालना है, तो इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, तो यानी रूट सेवन का स्क्वायर होगा सेवन प्लस एक का स्क्वायर तो एक ही होता है, तो ये हो जाएगा रूट एट, ठीक। तो ये मैंने कर्ण निकाल दिया। मुझे क्या चाहिए, कॉसेक ए, तो कॉसेक ए यानी कर्ण बटा लंब, तो कर्ण है इसमें रूट एट और लंब है इसमें एक, तो यहाँ पे एक हो जाएगा। माइनस में सेक क्या होता है, कर्ण बटा आधार, तो कर्ण है इसमें रूट एट और आधार क्या है इसमें रूट सेवन, तो यहाँ पे हो जाएगा रूट सेवन। और बटे में क्या होगा, देखो इनका स्क्वायर है तो यहाँ पे भी स्क्वायर होगा और यहाँ पे भी स्क्वायर होगा, और बटे में भी ये हो जाएगा यानी रूट एट अपॉन वन का होल स्क्वायर, बीच में प्लस का साइन है, root eight upon root seven का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो इसको मैं लिख सकता हूँ eight minus eight upon seven, बटे में भी होगा eight plus eight upon seven, तो आठ सत्ता छप्पन में से आठ माइनस करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा फोर्टी एट बटे में सेवन, और यहाँ पे होगा आठ सत्ता छप्पन और आठ, ये हो जाएगा सिक्सटी फोर अपॉन में सेवन, तो सेवन और सेवन कैंसिल हो जाएंगे। फिर मैं इसको आठ से काट सकता हूँ, तो आठ अटा चौंसठ और आठ छक्के अड़तालीस, फिर दो से काटेंगे तो यहाँ पे होगा चार, यहाँ पे होगा तीन, यानी तीन बटा चार हमारा आंसर हो जाएगा। इसका मतलब सी वाला हमारा आंसर होगा, ठीक। तो इस प्रकार से इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, यदि कॉट ए बराबर एक बटा रूट तीन तो मुझे इसकी वैल्यू निकालनी है। अब देखो कॉट की value one upon root three कहाँ पे होती है, कॉट सिक्सटी डिग्री पे होती है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, कॉट सिक्सटी बराबर वन अपॉन रूट तीन। तो यहाँ पे एक ही वैल्यू मैं यहाँ से निकाल सकता हूँ, किसके बराबर है, साठ डिग्री के बराबर है। तो इसकी वैल्यू मुझे निकालनी है, तो यहाँ पे हो जाएगा वन माइनस कॉस सिक्सटी, तो कॉस सिक्सटी होता है वन बाई टू, तो यहाँ पे हो जाएगा one minus one by two का होल स्क्वायर, और बटे में यहाँ पे भी सिक्सटी हो जाएगा, तो ये हो जाएगा टू माइनस, देखो साइन सिक्सटी होता है अंडर रूट तीन बटा दो, तो इसका भी क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पे होगा one minus one upon four और बटे में हो जाएगा two minus थ्री अपॉन फोर, तो इसका गुणा यहाँ यानी चार एकम चार में से एक माइनस करेंगे तो ये होगा तीन बटा चार और बटे में चार दूनी आठ माइनस तीन, तो ये होगा पाँच बटा चार, तो इससे ये कैंसिल यानी तीन बटा पाँच हमारा आंसर हो जाएगा। इसका मतलब डी वाला हमारा आंसर होगा। ठीक, तो इस प्रकार से इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो इसमें अगला क्वेश्चन क्या दिया है, यदि टेन ए बराबर तीन बटा चार हो तो इसकी वैल्यू मुझे निकालनी है। तो देखो मैं कैसे निकालूंगा, अगर मैं एक त्रिभुज बनाता हूँ इस प्रकार से, तो ये समकोण त्रिभुज मैंने बना दिया, मान लीजिए ये ए है, तो टेन की वैल्यू क्या होती है, लंब बटा आधार, तो लंब है इसमें तीन और आधार है इसमें चार, तो तीन चार और पाँच एक ट्रिपलेट मैंने बना दिया। मुझे क्या चाहिए, कॉस स्क्वायर ए, तो कॉस की वैल्यू होती है आधार बटा कर्ण, तो यानी चार बटा पाँच और स्क्वायर है तो इसका भी स्क्वायर हो जाएगा, माइनस साइन की वैल्यू होती है लंब बटा कर्ण, तो लंब की वैल्यू है तीन और कर्ण की वैल्यू है पाँच, तो ये हो जाएगा इसका स्क्वायर। अब देखो इसको मैं कैसे सॉल्व करूँगा, या तो मैं A square minus B square का यूज़ करूँगा या सीधे स्क्वायर खोल दूँगा। तो अगर मैं स्क्वायर खोलता हूँ तो यहाँ पे होगा सोलह, यहाँ पे होगा पच्चीस, माइनस यहाँ पे होगा नौ, यहाँ पे भी होगा पच्चीस, तो बटे में पच्चीस है तो पच्चीस को एलसीएम ले लो, तो ये हो जाएगा सोलह माइनस नौ, तो ये होगा यहाँ पे सात, तो सात बटे पच्चीस हमारा आंसर आएगा, यानी डी वाला हमारा आंसर होगा। ठीक, तो इस प्रकार से इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, यदि टेन ए बराबर चार बटे तीन हो तो इसकी वैल्यू मुझे निकालनी है। तो इसमें भी हमें क्या करना होगा, इस प्रकार से कोई त्रिभुज मैंने बना दिया, तो ये मान लीजिए नाइन्टी है, ये ए है, तो टेन होता है लंब बटा आधार, तो लंब है इसमें चार और आधार है तीन, तो ये हो जाएगा पाँच, क्योंकि तीन चार पाँच ट्रिपलेट होता है। अब मुझे अंडर रूट में क्या निकालना है, वन माइनस साइन की वैल्यू, तो ये होता है लंब बटा कर्ण, तो ये हो जाएगा चार बटे पाँच और बटे में वन प्लस साइन ये भी हो जाएगा चार बटे पाँच, तो इसका गुणा यहाँ यानी पाँच एकम पाँच माइनस चार, तो ये होगा एक बटे पाँच और बड़ा वाला बटे और पाँच एकम पाँच चार नौ, नौ बटे पाँच, तो पाँच से पाँच कैंसिल। अब देखो इसका रूट आएगा, तो रूट वन के साथ भी आएगा और नौ के साथ भी आएगा, तो वन का रूट तो वन ही होता है और रूट नौ होता है तीन के बराबर, यानी एक बटे तीन हमारा आंसर होगा। इसका मतलब बी वाला हमारा आंसर होगा। ठीक, तो इस प्रकार से इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, साइन ए बराबर एक बटा दो, तो साइन की वैल्यू एक बटा दो कहाँ पे होती है, साइन तीस पे होती है। तो यहाँ से मैं ए की वैल्यू निकाल सकता हूँ, ए बराबर होगा तीस डिग्री। अब मुझे क्या निकालना है, कॉट ए या कॉट तीस डिग्री की वैल्यू मुझे चाहिए। ठीक, तो कॉट होता है कॉस अपॉन साइन, तो कॉस तीस होता है अंडर रूट तीन बटा दो और साइन होता है एक बटा दो, तो एक बटा दो से एक बटा दो कैंसिल, यानी रूट थ्री हमारा आंसर हो जाएगा। इसका मतलब ए वाला हमारा आंसर होगा। ठीक है, तो इस प्रकार से इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, कॉस बराबर है चार बटा पाँच, तो मुझे टेन की वैल्यू निकालनी है। तो मैं कैसे निकालूंगा, अगर मैं इस प्रकार से कोई ट्रायंगल बनाता हूँ तो ये नाइन्टी होगा, ये मान लीजिए ए है, तो कॉस होता है आधार बटा कर्ण, तो आधार है चार, कर्ण है पाँच, तो ये वो तीन हो जाएगा, तीन चार पाँच ट्रिपलेट हो गया। तो टेन की वैल्यू निकालनी है, तो टेन होता है लंब बटे आधार, तो यानी तीन बटा चार हमारा आंसर हो जाएगा। इसका मतलब ए वाला हमारा आंसर होगा। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, यदि टेन ए बराबर आठ बटे पंद्रह हो तो मुझे कॉसेक की वैल्यू निकालनी है। तो इस प्रकार से निकाल सकते हैं। टेन की वैल्यू होती है लंब बटा आधार, तो लंब है इसमें आठ और ये है पंद्रह, तो आठ पंद्रह और सत्रह ये ट्रिपलेट मैंने बना दिया। मुझे कॉसेक की वैल्यू चाहिए, तो कॉसेक क्या होता है, कर्ण और लंब, तो पहले कर्ण आएगा यानी सत्रह, फिर लंब आएगा यानी आठ, तो सत्रह बटे आठ हमारा आंसर हो जाएगा। इसका मतलब डी वाला हमारा आंसर। अब देखो इसमें अगला क्वेश्चन क्या दिया है, कॉसेक ए की वैल्यू है रूट टेन, तो बटे में कुछ नहीं है तो वन मानते हैं, तो यहाँ पे भी एक ट्रिपलेट बना दो। तो यहाँ पे अगर मैं ए मानता हूँ तो कॉसेक होता है कर्ण और लंब, तो कर्ण है इसमें रूट टेन और लंब है इसमें एक। अब देखो अगर मैं इसकी वैल्यू निकालूँ तो इसका स्क्वायर हो जाएगा यानी रूट टेन का स्क्वायर टेन माइनस एक का स्क्वायर होगा एक, तो इसका भी रूट होगा तो ये हो जाएगा रूट नाइन है, इसको मैं थ्री लिख सकता हूँ। मुझे क्या चाहिए, सेक ए, सेक ए होता है कर्ण और आधार, तो कर्ण है इसमें रूट टेन और आधार है इसमें तीन, तो रूट टेन अपॉन थ्री हमारा आंसर हो जाएगा, यानी डी वाला हमारा आंसर होगा। ठीक, अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, यदि टेन ए बराबर वन अपॉन रूट थ्री, तो टेन की value one upon root three कहाँ पे होती है, टेन थर्टी पे होती है, यानी ए की वैल्यू मैं यहाँ से निकाल सकता हूँ तीस डिग्री। तो सेक तीस की वैल्यू मुझे निकालनी है, तो सेक तीस कितना होता है, अंडर रूट तीन बटे दो कॉस होता है और ये इसका उल्टा यानी दो बटे अंडर रूट तीन, अंडर रूट तीन यानी बी वाला हमारा आंसर। या इसको अगर मैं ट्रायंगल से करना चाहूँ तो इनको सबको ट्रायंगल से भी किया जा सकता है, क्योंकि टेन की वैल्यू होती है लंब बटा आधार, तो लंब है इसमें एक और आधार है इसमें रूट थ्री। तो अगर मुझे ये वाली वैल्यू निकालनी है तो इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, तो तीन प्लस एक, तो यहाँ पे जाएगा चार, या इसको मैं दो लिख सकता हूँ। ठीक है, अब मुझे सेक की वैल्यू चाहिए, तो सेक क्या होता है, कर्ण बटा आधार, तो कर्ण है इसमें दो और आधार है इसमें रूट थ्री, तो दो बटा रूट थ्री यहाँ से भी आ गया, यानी बी वाला हमारा आंसर। ठीक, अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, यदि सेक ए बराबर पच्चीस बटा सात हो तो मुझे साइन की वैल्यू निकालनी है, तो सेक का मतलब है कर्ण बटा आधार, तो अगर मैं इस प्रकार से ट्रायंगल बनाता हूँ तो कर्ण है इसमें पच्चीस और आधार है इसमें सात, तो कौन सा ट्रिपलेट बनता है, सात चौबीस और पच्चीस का, सात चौबीस पच्चीस का ट्रिपलेट मैंने देख लिया। तो मुझे क्या निकालना है, साइन ए निकालना है, तो साइन होता है लंब बटा कर्ण, तो ये हो जाएगा चौबीस बटा पच्चीस, यानी कौन सा हमारा आंसर हो जाएगा, सी वाला। ठीक, तो इस प्रकार से इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, यदि कॉट ए बराबर तीन बटा चार तो सेक ए की वैल्यू क्या होगी। तो कॉट ए क्या होता है, कॉट ए होता है आधार बटा लंब, तो आधार है इसमें तीन, यानी यहाँ पे होगा तीन, लंब है चार, तो ये होगा पाँच, तीन चार पाँच, ट्रिपलेट मैंने बना दिया। तो मुझे सेक की वैल्यू चाहिए, तो सेक क्या होता है, कर्ण बटा आधार, तो कर्ण है इसमें पाँच और आधार है इसमें तीन, तो पाँच बटा तीन हमारा आंसर हो जाएगा, यानी सी वाला हमारा आंसर होगा। ठीक, अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, यदि साइन थीटा बराबर ए अपॉन बी, तो कॉस थीटा की वैल्यू मुझे चाहिए, तो मैं कैसे निकालूंगा, अगर मैं एक त्रिभुज बनाता हूँ समकोण और यहाँ पे थीटा है, तो साइन थीटा होता है लंब बटा कर्ण, तो लंब है इसमें ए और कर्ण है इसमें बी, तो ये वाली भुजा क्या हो जाएगी, देखो इसका स्क्वायर माइनस इसका स्क्वायर, तो ये हो जाएगा B square minus A square. मुझे क्या चाहिए, कॉस थीटा की वैल्यू मुझे चाहिए, तो कॉस थीटा क्या होता है, आधार बटा कर्ण, तो आधार है इसमें under root B square minus A square upon कर्ण है इसमें बी, तो अंडर रूट में B square minus A square upon B कहाँ पे है, डी वाला है, इसका मतलब ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से हम इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो इसके जो बाकी के क्वेश्चन हैं वो हम अगली वीडियो में कवर करेंगे। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे इसके अगले पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।